मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों को नमस्ते। आज हम आप लोगों के लिए kaitha ka achaar बनाएँगे। उसके लिए सबसे पहले मसाले ले लिए हैं। राई, मेथी, सौंफ, अजवाइन, जीरा, सारी चीज़ें अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं। देखिए कलर आ चुका है। अब हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और मसाले को ठंडा होने देते हैं। मिर्ची, गाजर और kaitha को अच्छे से धो के धूप में डाल दिए थे, जिससे पानी अच्छे से सूख जाएगा। अब हम इनको काट लेते हैं। छोटे छोटे पीसेज में काट लेना है। ऐसे ही सारी गाजर काट लेते हैं। हमने गाजर काट लिया और मिर्ची इस तरह से काट लेते हैं। इस तरह से मिर्ची काटने से इसकी कड़वाहट बहुत जल्दी अचार में पहुँच जाती है। सारी मिर्ची इस तरह से काट लेते हैं। मिर्ची भी कट चुकी हैं। अब हम एक किनारे बाउल रख देते हैं। अब kaitha को इस तरह से फोड़ लेते हैं। kaitha अच्छे से टूट नहीं रहा है, इसलिए हम लोढ़वा से अच्छे से फोड़ लेते हैं। लोढ़वा ना हो तो वज़न चीज़ से अच्छे से फोड़ लेना है। ऊपर का छिलका निकाल देना है। ये कच्चा kaitha है। अब हम चाकू से इस तरह से काट लेते हैं। छोटे छोटे पीसेज में कट कर लेना है। अब हम दूसरा kaitha भी इस तरह से फोड़ लेते हैं। चाकू की मदद से इस तरह से अंदर का गूदा निकाल लेना है।
हमने kaitha को भी अच्छे से काट लिया है। अब हम धूप में थोड़ी देर फैला देते हैं। ऐसा करने से अचार सालों ख़राब नहीं होता है और थोड़ा सा इसका पानी जो है सूख जाएगा। अब हम मसाला पीस लेते हैं सिलबट्टे पे। दरदरा मसाला ही पीसना है। देखिए इस तरह से दरदरा मसाला ही पीस लेना है। अब हम काला नमक ले लेते हैं। ये शुद्ध काला नमक है और अच्छे से कूट लेते हैं। अब लहसुन अदरक ले लेते हैं और सारी चीज़ें अच्छे से पीस लेना है। नमक के साथ में लहसुन को पीसने से बहुत अच्छे से पिस जाता है। अब हम एक प्लेट में रख लेते हैं। देखिए गाजर, kaitha और मिर्ची भी अच्छे से सूख चुका है। बस इतना ही सुखाना है। हमने दो घंटे ही धूप में डाला था। अब एक कटोरे में डाल देना है। अब एक चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए हींग डाल देना है। नमक स्वादानुसार। थोड़ा सा नमक ज़्यादा ही लेना है क्योंकि नमक से अचार ख़राब नहीं होता है। और मसाला डाल देना है। अब थोड़ा सा सिरका डाल देते हैं जामुन का और सरसों का तेल। अब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेना है।
वीडियो में थोड़ी सी चमक आ गई है, जो अच्छी नहीं लग रही है। ये हमने धूप में बना दी है वीडियो, इसलिए ज़्यादा से साफ़ नहीं दिखाई दे रही, उसके लिए सारी। देखिए, हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम थोड़ी सी कलौंजी डाल देते हैं। अब हम एक साफ़ डिब्बे में रख देते हैं अचार को भर के। डिब्बे को थोड़ा सा सुखा लेना है, जिससे पानी बिल्कुल ना रह जाए। छः सात दिन में ये अचार अच्छे से गल जाएगा और खाने वाला हो जाएगा। ऐसे तुरंत भी खा सकते हैं, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर बनाइएगा अचार। इसमें कैथे का खट्टापन आता है और मिर्ची का कड़ुआपन और गाजर मीठी होती है हल्की सी, इसलिए सब चीज़ों का मिक्स हो जाता है अचार और बहुत ही टेस्टी लगता है। ये अचार सालों ख़राब नहीं होगा। अगर ख़राब होने लगे तो थोड़ा सा नमक ऐड कर दीजिएगा, इससे अचार की लाइफ बढ़ जाती है। अब हम ढक्कन लगा के धूप में रख देते हैं छः सात दिन के लिए सूखने को। इससे अचार अच्छे से गल जाएगा।